Sawan Purnima 2024 date, Sawan Purnima अगस्त में कब है, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Sawan Purnima 2024 date, Sawan Purnima अगस्त में कब है, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व। Sawan Purnima 2024 date, सावन या श्रावणी पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाता है। सावन पूर्णिमा सावन मास का आखिरी दिन होता है और इसके बाद भाद्रपद की शुरुआत होती है। Sawan Purnima 2024 date, सावन को हिंदू धर्म का सबसे पवित्र महीना माना जाता है और ये भगवान शिव का सबसे प्रिय मास होता है। वहीं सावन महीने की पूर्णिमा तिथि को श्रावण पूर्णिमा भी कहते हैं। इस तिथि का धार्मिक दृष्टिकोण से काफ़ी महत्व है। Sawan Purnima के दिन ही भाई बहन के प्रेम और अटूट बंधन का प्रतीक त्योहार रक्षाबंधन मनाया जाता है। साथ ही इस वर्ष सावन पूर्णिमा के दिन ही सावन के आखिरी सोमवार का व्रत भी रखा जाएगा। वहीं धार्मिक मान्यता है कि इस सावन पूर्णिमा के दिन ही माता लक्ष्मी के रूप में माँ गायत्री का जन्म हुआ था। आइए जानते हैं इस वर्ष कब है सावन पूर्णिमा, क्या है इस दिन का महत्व और कैसे करें पूजा पाठ। Sawan Purnima 2024 कब है? इस साल सावन महीने की शुरुआत सोमवार 22 जुलाई 2024 से हो रही है, जिसकी समाप्ति 19 अगस्त 2024 को होगी। वहीं सावन पूर्णिमा भी 19 अगस्त 2024 को ही है। इस दिन पूर्णिमा तिथि से जुड़े स्नान, दान, पूजा पाठ और व्रत आदि किए जाएंगे। Sawan Purnima 2024 शुभ मुहूर्त। सावन पूर्णिमा सोमवार 19 अगस्त 2024, अभिजीत मुहूर्त 19 अगस्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से बारह पचपन तक। स्नान दान शुभ मुहूर्त प्रातःकाल चार बजकर बत्तीस मिनट से पाँच बजकर बीस मिनट तक। Sawan Purnima 2024 पूजा विधि। सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव, चंद्रदेव, श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करने का विधान है। कुछ लोग पूर्णिमा पर सत्यनारायण भगवान की पूजा भी करते हैं। इस दिन जल्दी उठकर स्नान आदि करें और पूजा सामग्री में जैसे बेलपत्र, धूप, दीपक, शुद्ध जल, फूल, मिठाई, फल आदि एकत्रित कर ले। इसके बाद शिव जी को बेलपत्र, फूल, फल आदि चढ़ाकर पूजा करें और धूप दीप करें। इसके बाद माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु का एक साथ पूजा करें। फूल, कौड़ी, पीले फल आदि चढ़ाकर विधिवत पूजन करें। सावन पूर्णिमा पर रात्रि में चंद्रोदय के बाद चंद्रदेव को अर्घ देकर पूजा करें और ओम सोए सोमाय नमः मंत्र का जाप करें। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये सावन पूर्णिमा वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.